हे अब्रिवन वेलकामान कम्टेल लर्ने आज की वीडियो स्रीज में हम देखेंगे कि कैसे हम एवरेस कोड लेंथ फाइंड करते हैं तो यह ज्यादा कुछ टफ नहीं होता है यह सिंपल एक फार्मूला होता है उसके थुरू हम कोड लेंथ को फाइंड करते हैं तो इसका फा होता है फार्गीवन कोड इस डिवन वाई समेशन आफ पी ए आई इंटू एन ए आई को इसको एक प्रॉब्लम के तुरूद देखते हैं तो आपको इसली समझ में आजाएगा यहां पे कोश्चन्स है इसके इस कोश्चन्स के लिए आपको कोड वर्ड का लेंथ एवरेज कोड लेंथ फाइंड करना है तो जैसा कि आप जानते हैं एवरेज कोड लेंथ एल इकॉल टू होता है समेशन आप पी ए आई इंटू एन ए आई ओके यहां पे पी ए आई हर सिंबल की प्रॉबिल्टी की है एंड एंट एंड एंड एंच इंड आई सहंगल की फिंबल की कोड की लेंथ तो लेंथ हम कैसे फाइन करते हैं जैसे गहां पर एवरेज इंपल का कोड जीरोट्ट इसमें कितने डिजेद आए वanny डिजी थैअशन दिजेट ओंक एसंजności मेरेज की प्रॉब दिजेट दो हुए और एक फोर सिंबल के में कितने दिजिट है तीन है तो इसके कोड का लेंद यह नहीं की वैलुप क्या होगी थ्री होगी तो इसमें सारी वैलू को पूट करते हैं तो पी एक प्रोबिल्टी आफ फर्स्ट कोड की क्या है जीरो पॉइंट फाइफ है और इसमें कोड की लेंद 1 है याई एक वैलू 1 है फिन सेकेंड सिंबल के लिए प्रोबिल्टी की वैलू 0.25 है और यहां पे कोड की लेंद 1 है थर्ड सिंबल के लिए इसकी प्रोबिल्टी 0.125 है और यहां पे कोड की लेंद 2 है और थर्ड सिंबल के लिए यहां पे प्रोबिल्टी थर्ड सिंबल की 0.25 है और यहां पर इसके कोड की लेंद 3 है 1 2 3 3 है तो इसको रखते हैं तो यह हो जाएगा 0.5 यह हो जाएगा 0.25 यह हो जाएगा यह मुल्टिप्लाइब 2 यह हो जाएगा 0.375 नाओ इसको एड करेंगे तो यह 0.5 यह 1 यह 375 1.375 इस final answer that is it is a means यह average code word length है इस questions के इस symbols का इस code word का average code word length 1.375 है I hope आप लोग को यह समझ में आया होगा